और इस ब्रेकआउट में आप तेईस हज़ार की तरफ इलेक्शन के पहले बढ़ेंगे। इलेक्शन के पहले वैसे भी हमारा टारगेट तेईस हज़ार का था ही, तो मुझे लगता है कि हम बढ़ेंगे तो बाईस आठ सौ तेईस हज़ार इस रेंज में हम कहीं कहीं एक बार पहुंचेंगे। सो बिल्कुल इसमें कोई डाउट नहीं है। और पचास हज़ार की तरफ bank nifty पहुंचने की कोशिश भी होगी। पहले उनचास हज़ार के आसपास हल्की फुल्की रुकावट है, कोई खास बड़ी नहीं, तो हम पचास हज़ार की तरफ भी बढ़ेंगे। तो इवेंचुअली इलेक्शन के पहले पचास हज़ार nifty और उन तेईस हज़ार bank nifty, ये तो विजिबल टारगेट है ही है। अब सॉरी nifty तेईस हज़ार और bank Nifty okay bank Nifty पचास हज़ार की तरफ बढ़ने की कोशिश हम करेंगे ही करेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं।
तो we are readying for a big breakout.
Breakout मिल चुका है, रेडी नहीं है, मिल ही चुका है, मिल ही चुका है।
मिल गया, अच्छा।
ये बाईस पाँच सौ के ऊपर जो हम निकले, अब इफेक्टिवली वैसे बाईस तीन सौ से बाईस पाँच सौ आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन हो गई, ये आसानी से नहीं टूटेगा। तो अब आपके लिए आप हैं कहाँ हैं, बाईस सात सौ पे, और दो सौ पॉइंट्स नीचे से ही आप बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन में, सो आपका ब्रेकआउट तो हो गया। अब आपको क्या करना है, भले आप भागे ना, इस ब्रेकआउट को पकड़ के रखिए और रखेंगे। सो ये ब्रेकआउट पकड़, मतलब इस ब्रेकआउट का फेल होना एक ही चीज़ पर डिपेंड करता है जो आपको और हमें पता नहीं है, कुछ अनहोनी हो जाए
इसका कल भी आपने जिक्र किया था,
जो आपको हमें पता नहीं, वही फेल कर सकता है।
हमने
बाकी न कोई कच्चा तेल, न कोई एफ आई लोकल फंड्स की बिकवाली, न कोई ग्लोबल मार्केट्स का ऊपर नीचे होना इसे फेल करेगा। इसे
so we are in actually the worst of situation और उसमें भी हम लोग चल रहे हैं।
हाँ एग्जैक्टली, खराब माहौल में भी हम आगे बढ़ रहे हैं, तो इसलिए आप इस ब्रेकआउट को एंजॉय कीजिए। ये ब्रेकआउट हो चुका है, nifty पे भी हो चुका है और bank nifty भी ऑलमोस्ट हो चुका है। bank nifty पुराने लाइफ हाई पर आया दिसंबर अट्ठाईस दिसंबर के बाद कल हमने लाइफ हाई बनाया है। तो bank nifty में एक आध दिन और देख ले, कोई बड़ी बात नहीं है। आज एक्सिस की डील भी है जिसका डिस्कशन करेंगे, लेकिन मेरा ये मानना है कि एक अच्छा ब्रेकआउट nifty तो दे ही चुका है।